अक्षय तृतीया पर भूल कर भी ना खरीदें ये चीज़ें, वरना दुर्भाग्य से हो सकता है सामना। दोस्तों, अक्षय तृतीया का दिन बेहद शुभ माना जाता है। इसे दीपावली की तरह ही बहुत कल्याणकारी माना जाता है। यह दिन माता लक्ष्मी और भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा के लिए समर्पित होता है। इस बार यह पर्व 10 मई 2024 को मनाया जाएगा। ऐसा कहा जाता है कि जो लोग सच्चे भाव के साथ इस तिथि पर धन की स्वामिनी की आराधना करते हैं, उनके धन और सौभाग्य में वृद्धि होती है। तो आइए इस दिन से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण बातों को जानते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले बात करते हैं अक्षय तृतीया 2024 डेट और शुभ मुहूर्त। तृतीया तिथि 10 मई शुक्रवार को प्रातः चार बजकर सत्रह मिनट पर शुरू होगी और वहीं इसका समापन अगले दिन 11 मई सुबह दो बजकर पचास मिनट पर होगा। इसके अलावा अक्षय तृतीया का शुभ मुहूर्त 10 मई सुबह पाँच बजकर उनचास मिनट से दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट तक रहेगा। ऐसा माना जाता है कि इस दौरान किए जाने वाले सभी कार्य में सफलता मिलती है, साथ ही धन में भी वृद्धि होती है। अब जानते हैं अक्षय तृतीया के दिन क्या नहीं खरीदना चाहिए दोस्तों। तो दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि अक्षय तृतीया के दिन प्लास्टिक की चीज़ें, स्टील, एल्युमिनियम के बर्तन, काले कपड़े, कांटेदार वस्तुएं, काले रंग की वस्तुएं भूलकर भी नहीं खरीदना चाहिए। कहा जाता है कि अक्षय तृतीया के दिन ये चीज़ें खरीदने से घर में दरिद्रता आती है, साथ ही घर में ग्रह और वास्तु दोष भी बना रहता है। ऐसे में इन चीज़ों को इस शुभ अवसर पर भूल कर भी ना खरीदें, वरना आपको दुर्भाग्य का सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी पसंद आई है तो कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी लिखना बिल्कुल भी ना भूलें और इसी तरीके की नई नई जानकारी के लिए चैनल को subscribe करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें। यहाँ तक रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय माँ लक्ष्मी।